That Paytm.
Paytm. Paytm.
Paytm. Paytm. Two, one.
अगर 2020-2021 की बात करें तो Paytm के भी क्या अच्छे दिन तब चल रहे थे। 8 नवंबर 2021 Paytm अपना आईपीओ लाती है मार्केट में, वो भी मैसिव प्राइस बैंड रेंज अगर आप देखें तो 2000 2150 पर शेयर, लेकिन तब भी लोगों ने पागलों की तरह Paytm के शेयर खरीदे तो सोचा था यही है फ्यूचर ऑफ फिनटेक। 18,300 करोड़ का शेयर से largest public issue in India corporate history कहा जाता है इसे। इतिहास रचा था Paytm ने स्टॉक मार्केट पे और साथ ही साथ Vijay Shekhar Sharma VSS ने। आज वही Paytm के शेयर्स 438 रुपीस के आसपास लड़खड़ा रहे हैं। लोअर सर्किट तीन दिन इन रो 20% 20%, अब तो मार्केट ने ही चेंज करके बोल दिया अच्छा चलो अब 10% ही कर देते हैं। हर हर दिन थ्री डेज इन रो अभी लोअर सर्किट हिट कर चुका है। जहां तक फिनटेक की बात होती है तो Paytm का ही नाम सबसे पहले आता है। जहां तक स्टार्टअप्स की बात होती है और पोस्टर बॉयज ऑफ स्टार्टअप की बात होती है, वहां Vijay Shekhar Sharma का नाम आता है। आज ये दोनों ही डूब रहे हैं, दोनों ही इमरजेंसी में आ गए हैं। ऐसा क्या हुआ है पिछले कुछ दिनों में जिससे इतनी बड़ी एक क्राइसिस उत्पन्न हो गई है, जहां फ्यूचर ऑफ Paytm कहा जा रहा है is in question. Not only Paytm payment bank जिसके ऊपर RBI ने एकदम फांसी लगा दी है, जिसे डेथ सेंटेंस दे दिया है जिसे, but also Paytm overall as a company, उसके ऊपर भी एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह आ चुका है। इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं, आप और हम भी मिले हुए हैं इसके पीछे, समझाता हूं कैसे, लेकिन ये अगर आपको नहीं मालूम है तो जल्दी से ये भी बता दिया जाए कि हुआ क्या है और RBI Paytm से इतने खफा क्यों है, इतना एक्शन क्यों लिया गया है। पता यह चला है और अब धीरे धीरे ये सारी बातें आ रही हैं। CNBC-TV18 ने एक डिटेल्ड रिपोर्ट निकाल के ये बताया है कि RBI इतना गुस्सा क्यों है, जो कि ये डिटेल्स उसके वन पेज नोटिस पे नहीं आई थी। 31 करोड़ आउट ऑफ 35 करोड़ Paytm वॉलेट्स कहा जाता है इनऑपरेटिव है। ये रिपोर्ट छपा है, मैं भी बिलीव कर नहीं पा रहा हूं, लेकिन ये छपा है। एक पैन को थाउजेंड्स ऑफ अकाउंट से लिंक किया गया और ऐसे हजारों ऐसे पैन अकाउंट्स हैं जो पैन नंबर हैं जो कहीं 100 कहीं हजार से लिंक्ड हैं। केवाईसी के जो बेसिक जो प्रोसीजर्स होते हैं वो नहीं किए गए हैं। यहां हम फास्टैग में अपना केवाईसी करा रहे हैं और वहां Paytm अपने ही बैंक में ऐसे ऐसे लोगों को अकाउंट्स खुलवा के बैठा हुआ है जिन्होंने अपना बेसिक केवाईसी रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है और जो KYC anti money laundering rules होते हैं उनकी वायलेशन हुई है। अच्छा, ये सब तो किया ही किया, उसके ऊपर खबर तो ये आ रही है कि जहां कंप्लायंस रिपोर्ट भरनी थी कि अच्छा हमने गलती की है, हमने उसको ठीक कर दिया है, वो कंप्लायंस रिपोर्ट में भी झूठ लिखा हुआ है। और साथ ही साथ Paytm पेमेंट बैंक के जो फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल बिजनेसेस हैं वो आपस में प्रमोटर ग्रुप कंपनी, मैंने Vijay Shekhar Sharma के जो दूसरे कंपनीज हैं इतनी मिली हुई हैं जो कि बेसिक लाइसेंस जो एक बैंक को मिलता है उसका वायलेशन है, क्योंकि एक बैंक एक बहुत ही सीरियस बिजनेस होता है, लोगों का पैसा वहां जमा होता है, तो आपको कुछ बेसिक नॉर्म्स फॉलो करनी होती हैं।
जब RBI ने ये सारी चीजें पाई, और अभी पता लगाते हैं कितने सालों में ये सारी चीजें पाई, लेकिन RBI ने जब ये सारी चीजें पाई तो जनवरी थर्टी फर्स्ट की शाम को एक नोटिस आता है, लेकिन तब शायद लोगों को भी समझ में नहीं आया था कि ये नोटिस सिर्फ एक नोटिस नहीं है, ये डेथ सेंटेंस है फॉर Paytm Payments Bank. क्योंकि बैंक को साफ-साफ बोल दिया है कि आप कोई भी एक्टिविटी नहीं कर सकते हो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी के बाद, कोई डिपॉजिट नहीं डाल सकते हो, क्रेडिट ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते हो, वॉलेट टॉपअप नहीं कर सकते हो, बिल पेमेंट नहीं कर सकते हो, कुछ भी नहीं कर सकते हो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी के बाद। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग क्यों है और बहुत लोगों को बहुत सरप्राइजिंग क्यों लग रहा है, क्योंकि RBI ने जब फंदा कास, माने कसा है, लेकिन इतनी बुरी तरीके से कि कोई एस्केप रूट नहीं दिया गया है यहां Paytm को, कि ये नहीं कि अच्छा आप अगर ये फिक्स कर लेंगे तो हम आपका लाइसेंस वापस कर देंगे या फिर आपको परमिशन दे देंगे, आप अगर ये जो कंडीशंस है वन टू थ्री फोर इसे पूरा कर लेंगे तो फिर इट विल बी ऑल चंगासी। तो सवाल ये उठता है कि RBI ने ऐसा कदम लिया क्यों? क्या Paytm सच्ची में इतनी बड़ी तरीके से गिल्टी है कि RBI को फाइनली ये कदम लेना पड़ा? बहुत लोग कह रहे हैं कि ये कदम तो एक सेमीफाइनल कदम है, फाइनल कदम है कि पूरी की पूरी जो बैंकिंग लाइसेंस है वही छिन जाएगी, अभी थोड़ा टाइम दिया है लोगों को अपना पैसा बाहर निकालने के लिए। सवाल ये फिर उठता है कि Vijay Shekhar Sharma को क्या ये सारी चीजें मालूम थी कि उसकी कंपनी क्या गलत काम कर रही थी, उसके बोर्ड मेंबर्स क्या कर रहे थे, वो सिर्फ बैठकर क्या सिर्फ बड़ी-बड़ी बातें ही कर रहे थे अपने कॉर्पोरेट बोर्ड रूम में, या फिर इसमें कोई एक कॉर्पोरेट टेक ओवर का भी एक एंगल है जहां Paytm को सस्ते में खरीदने की कोशिश हो रही है? आपको और मुझे ये कैसे इंपैक्ट करता है और इसमें हमारी कहां गलती है? क्योंकि हम जो लोगों को भगवान बनाकर बैठे रहते हैं और उनको भगवान की तरफ वर्शिप करना शुरू कर देते हैं, उन्हें पोस्टर बॉय बना देते हैं और वो कुछ गलत नहीं कर सकते हैं, इनसे ये भी एकदम पेड़ पे चढ़ जाते हैं। समझाता हूं कैसे।
India's central bank has dropped the hammer on Paytm Payments Bank.
Stop onboarding new customers.
Paytm payment bank को बड़ा झटका लगा है। RBI
Paytm Payments Bank पर एक्शन कर दिया।
No further deposits or credit transactions.
It's game over for Paytm. For Paytm.
Paytm पर पचास रुपए प्राप्त हुए।
सबसे पहले तो ये चीज क्लियर कर लेते हैं कि ये सडनली एक दिन ऐसा नहीं हुआ कि RBI उठी आज लगाते हैं किसी की बारी और सीधे Paytm का नंबर आ गया। Paytm Payments Bank के प्रॉब्लम उसके एग्जिस्टेंस के एक साल के अंदर ही आ गया, माने छह साल पहले बैंक बनी थी और उसी के साथ साथ बैंक शुरू होते होते ही violations, data breaches, risk of fraud and lack of transparency, जो प्रमोटर्स की जो लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी है वो शुरुआत से ही हो गई थी। सबसे पहली बार RBI ने Paytm Payments Bank पर फंदा कसा था जून 2018 में। बैंक बने एक साल हुआ था और RBI ने पाया कि भैया आपकी जो लाइसेंसिंग कंडीशंस है, जो बेसिक कंडीशंस है, उन्हें आप वायलेट कर रहे हो। डे एंड बैलेंस आपको जो मेंटेन करना है वो आप नहीं मेंटेन कर रहे हो, जो आपको know your customer KYC guidelines maintain करनी है वो नहीं कर रहे हो। तो भाई RBI ने कहा ये सारी चीजें गलत हो रही हैं, हम आपको नए अकाउंट्स खोलने से रोक रहे हैं। ये जून 2018 में ये बैन लगाया गया। फिर Paytm ने कहा होगा कि नहीं नहीं, मैं हम लोग सब ये सारी चीजें ठीक कर रहे हैं, प्लीज फॉरगिव अस, हमें एक और चांस दीजिए। दिसंबर 2018 में भाई जब लिखा पढ़ी किया गया, उन्होंने अश्योरेंसेस दिया, तो ये बैन हट गया। ये पहला स्ट्राइक था। फिर आते हैं अक्टूबर 2021 में RBI ने यह पाया कि Paytm Payments Bank ने गलत इंफॉर्मेशन RBI को ही सबमिट किया है। RBI फिर खफा, इस बार एक करोड़ रुपए का फाइन लगा दिया गया। अब इसके बाद अगर कोई डिसेंट बैंक होता या कोई मैनेजर होता या कॉर्पोरेट गवर्नेंस होती या बोर्ड ओवरसाइट होता तो बंदा बोलता है यार आप संभल जाते हैं, एक करोड़ का फाइन भी लग गया, RBI फाइन लगा रही, कोई मजाक की बात नहीं है। लेकिन फिर मार्च 2022 पर हम आते हैं और RBI देखती है कि लैप्सेस इन टेक्नोलॉजी है, साइबर सिक्योरिटी, साइबर सिक्योरिटी का आपने ख्याल नहीं रखा है, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का जो कंप्लायंस होता है वो आपने पूरी तरीके से किया नहीं, आपके जो सर्वर्स हैं, आपका जो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बैंक शेयर कर रहा है 197 Paytm की जो पेरेंट कंपनी है उसके साथ, तो सारे के सारे सर्वर्स एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं, लोग एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं, जबकि वेरी क्लियरली बैंक एक सीरियस अंडरटेकिंग होती है और उसको एकदम अलग तरीके से अलग ओवरसाइट में रखना होता है। और इसीलिए RBI ने बोला कि हम आपके ऊपर सुपरवाइजरी रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हैं, ये मार्च 2022 की बात है, और आप नए कस्टमर्स फिर से नहीं ले सकते हैं और एक एक्सटर्नल ऑडिट फर्म आपको बैठाना पड़ेगा, पूरा सिस्टम वाइड आपका ऑडिट होगा। फिर आता है एक और वार्निंग अक्टूबर 2023 में, जब RBI ये ऑडिटर्स रिपोर्ट पढ़ती है कि आपने क्या कदम लिए हैं क्या नहीं कदम लिए हैं, RBI ये पाती है कि इतना सारा वार्निंग देने के बाद, इतना सारा ऑडिट करने के बाद, इतना सारा फाइन लगाने के बाद कोई सीरियस एक्शन नहीं लिया गया है on part of Paytm bank to stop all these malpractices. तो फिर अक्टूबर 2023 में RBI एक मॉनेटरी पेनल्टी ऑफ 5.39 करोड़ रुपीस लगाती है, क्योंकि आपने सारी जो कंप्लायंसेस थी और केवाईसी नॉर्म्स थे वो फॉलो नहीं किए थे। RBI कहती है कि भैया बेनिफिशियल ओनर्स आपके कौन है वो क्लियर नहीं कर रहे हो, पे आउट ट्रांजैक्शंस कहां से हो रहे हैं वो मॉनिटर नहीं कर रहे हो, रेगुलेटरी सीलिंग्स, क्योंकि कुछ कुछ अकाउंट में करोड़ों के ट्रांजैक्शन चल रहे हैं Paytm के अकाउंट्स में जो कि रेगुलेटरी सीलिंग से ऊपर था, और जब कोई साइबर सिक्योरिटी इंसिडेंट होती है वो आप रिपोर्ट नहीं करते हो, जो आपका video based consumer identification process होता है या जिसे कहते हैं वीसीआईपी, उसे आप फॉलो नहीं कर रहे हो। सो इतनी सारी चीजें होने के बाद फिर से फाइन लगता है। इतनी बार कंप्लायंसेस तोड़ने के बाद तो कोई भी बिजनेसमैन लाइन पर आ जाता, या फिर ऐसा कोई बिजनेसमैन होता जिसे लगता कि उसे छुआ ही नहीं जा सकता है, क्योंकि वो देश का नाम लेकर, फिनटेक का नाम लेकर, बैंकिंग का नाम लेकर, अपना पर्सनल स्टेचर दिखाकर ये सारी चीजें हटा सकता है। लेकिन जब RBI ने इस बार फंदा कसा तो भाई साफ-साफ बोला है कि आपके पास लैक्स ऑफ ऐसे कस्टमर्स हैं जिनका केवाईसी अप्रूव नहीं है, उनका पैन वैलिडेशन फेल कर जाता है, हजारों ऐसे केसेस हैं जहां पैन नंबर उनका एक ही है और कुछ-कुछ केसेस में तो एक पैन नंबर से 1000 अकाउंट्स लिंक्ड हैं।
टोटल वैल्यू ऑफ ट्रांजैक्शन जो कुछ अकाउंट्स में है वो करोड़ ऑफ रुपीस में जा रहा है। ये Paytm से ये करोड़ ऑफ रुपीस आदान प्रदान क्यों हो रहा है? और इसी से मनी लॉन्ड्रिंग कंसर्न्स की बात भी सामने आई है। दो अभी सरकार ने यह बात साफ कर दी है कि अभी कोई लीगल इन्वेस्टिगेशन इस बारे में नहीं हो रहा है, लेकिन बहुत high number of dormant accounts भी मिले, जो अकाउंट जिसमें कोई ट्रांजैक्शन नहीं हुए हैं, इनको म्यूल अकाउंट्स की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है for transferring of illegal money. And जैसा मैंने एकदम शुरुआत में ही कहा कि अगर आपके पास 35 करोड़ Paytm वॉलेट्स हैं, उसमें से 31 करोड़ इनऑपरेटिव है, तो ये देश की इकोनॉमी दिखाता है या फिर Paytm की इकोनॉमी दिखाता है, लेकिन ये है तो बहुत बैड न्यूज। फिलहाल सरकार ने कहा है कि ये सारी चीजें ये नहीं दिखाती हैं कि Paytm अपने आप में इन्वॉल्व था या Paytm के जो ओनर्स हैं वो इन्वॉल्व हैं इलीगल मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटीज में, लेकिन उन्होंने अपने सिस्टम्स को ठीक से मेंटेन नहीं किया, उनका सिस्टम को यूज करके इलीगल एक्टिविटीज किया जा सकता है। ये तो रही नॉन कंप्लायंस की बात, लेकिन अनफॉर्चुनेटली Paytm की कहानी इससे और भी ज्यादा आगे जाती है कि भैया जो आपके फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल बिजनेसेस हैं और प्रमोटर ग्रुप कंपनीज हैं, जो दूसरे कंपनीज हैं, उसके साथ आप डेटा शेयर कर रहे हो, उसके साथ आप ह्यूमन रिसोर्सेज शेयर कर रहे हो और उसके साथ आप सर्वर शेयर कर रहे हो, ये किसी भी बैंक में अलाउड नहीं हो सकता है। अब इससे बात ऑब्वियसली कॉर्पोरेट गवर्नेंस की बहुत बात हो रही है, बहुत लोग इस पर लिख रहे हैं कि Paytm की बोर्ड क्या कर रही थी जब ये नोटिस आ रहे थे, जब ये फाइन्स लग रहे थे, तो Paytm के बोर्ड ने इन वार्निंग्स को सीरियसली क्यों नहीं लिया? बोर्ड का काम ही होता है कि इन वार्निंग्स को सीरियसली लेना और यह देखना कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस है। तो इस पूरे इंसिडेंट से एक बात तो साफ आ रही है कि ये जो ड्यूटी होती है, ये जो बोर्ड होते हैं, मोटा-मोटा पैसा लेते हैं और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स जो होते हैं, इनने अपनी ड्यूटी पर तो फेल कर गए हैं। ये चुपचाप बैठकर देखते रहे, ये म्यूट स्पेक्टेटर होते रहे। उन्होंने सोचा कि Vijay Shekhar Sharma है वो सब कुछ मेंटेन कर लेंगे क्योंकि भैया उनकी तो पहुंच बहुत बड़ी है, उनका स्टेचर तो बहुत ऊपर है। तो Paytm की मैनेजमेंट प्रॉब्लम में पहले से थी, ये बात तो काफी साफ हो चुकी है। तो ऐसा नहीं है कि ये कोई बहुत शॉकिंग इंसिडेंट है। RBI ने चार बार पहले भी फटकार मारने के बाद अब जाकर यह बड़ा डिसीजन लिया है, जहां से वापस आना अभी तो थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। तो इसका मतलब आगे जाकर क्या होगा? एक चीज तो बहुत क्लियर बहुत लोग बोल रहे हैं कि यह सिर्फ एक समय दिया गया है जिससे डिपॉजिटर अगले एक महीने के अंदर अंदर ये सारा जो अपना डिपॉजिटेड मनी है या तो उसको इस्तेमाल कर ले, या तो उसको विड्रॉ कर ले, या तो उसको शिफ्ट कर ले, जिससे पैनिक ना हो जाए कि भैया लोगों का पैसा जो अटका पड़ा हुआ था वो खत्म हो जाएगा। लेकिन एज ऑफ नाउ तो लग रहा है 90% 95% तो ऐसा ही लग रहा है कि Paytm बैंकिंग जो एम्बिशन है, Paytm की जो बैंकिंग एम्बिशन है, कम से कम वो तो खत्म हो जाएगी, वो तो उसे वापस ये लाइसेंस मिलने वाली नहीं है। अब सवाल आता है Paytm वॉलेट। अगर आपके और मेरे पास जो Paytm वॉलेट है, कम से कम हम उसका फंड इस्तेमाल कर सकते हैं टिल इट इज डिप्लीटेड। जब तक वॉलेट खत्म नहीं हो जाता है हम उसका फंड इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फरवरी 29 के बाद हम उसमें पैसा नहीं लगा पाएंगे, ऐड नहीं कर पाएंगे।
इसका एक ही एग्जिट ऑप्शन है कि ऐसा कोई बैंक आ जाए जो Paytm को बचा ले, बोलेगा नहीं चलिए आपका Paytm पेमेंट बैंक बंद हो गया, हम आपके साथ अलायंस कर लेते हैं और उस बैंक के सहारे फिर ये ऑपरेशंस चल जाए कि भाई टॉप अप्स एटसेट्रा एटसेट्रा चल जाए। लेकिन अगर कोई बैंक रेस्क्यू करने नहीं आया तो इसका मतलब है कि आप जब वॉलेट अपना टॉप अप ही नहीं कर पाओगे तो उसके थ्रू ट्रांजैक्शन भी नहीं कर पाओगे और वॉलेट भी खत्म हो जाएगा। दिसंबर 2023 के एंड तक Paytm के पास 4 करोड़, लगभग 4 करोड़ मर्चेंट बेस्ड टर्मिनल्स थे। जो आप जाते हो ना दुकान में और बोलते हो Paytm पर इतने रुपए प्राप्त हुए, तो बहुत बड़ा मार्केट है Paytm के पास। अब Paytm के पास ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी है, इस महीने के अंत तक है कि या तो वो क्यूआर कोड्स को अपडेट करे और उनमें से जो शॉपकीपर्स हैं, जो Paytm बैंक में जिनका पैसा जाता है, किसी और बैंक में शिफ्ट करें। आप समझ सकते हो कि ये काफी लॉजिस्टिकल नाइटमेयर है। कुछ ही हफ्तों में अगर ये सारा Paytm बैंक से किसी और बैंक में मर्चेंट्स को आपको शिफ्ट कराना हो, क्यूआर कोड को अपडेट कराना हो, साफ सी बात है, जाहिर सी बात है कि इस आपदा में बहुत सारे दूसरे जो कंपनीज हैं, फोन पे, भारत पे, रेजर पे, इनको बहुत ज्यादा एक अवसर मिल जाएगा इस आपदा में, क्योंकि बहुत सारे मर्चेंट्स फिर दूसरे जो पेमेंट गेटवेज हैं, पेमेंट कंपनीज हैं, उसमें शिफ्ट कर जाएंगे। अब जो Paytm में जो हो रहा है उसके रिस्पॉन्स पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने यह बोला है कि जहां तक कस्टमर्स की बात रहे, हम उन्हें बचाने के लिए, हम उन्हें रेस्क्यू करने के लिए काम करेंगे, लेकिन हम Paytm को रेस्क्यू नहीं कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल येस बैंक के लिए एक रेस्क्यू ऑपरेशन माउंट हुआ था, वैसा कोई रेस्क्यू ऑपरेशन माउंट नहीं होने वाला है Paytm बैंक के लिए। आईसीआईसीआई बैंक को भी एक पोटेंशियल टाई अप बोला जा रहा था। लेकिन यहां एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज आ रही है। एक तो है कि Paytm को यह देखना होगा कि अगले कुछ दिनों में 3000 से 4000 करोड़ रुपए जो वॉलेट में लोगों के फंसे हुए हैं वो आराम से निकल पाए। अगर ये पैसा और कहीं उन्होंने डिप्लॉय करा है तो फिर वहां भी प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि लोगों के लिए अभी जरूरी है कि भैया उनका पैसा सेफ है या नहीं है। उसके बाद Paytm को यह देखना पड़ेगा कि हम किसी के साथ टाई अप कर सकते हैं या नहीं। और यही सवाल आता है कि क्या Paytm अब खत्म हो जाएगा, एंड ऑफ द रोड है, या उसका टाई अप किसी के साथ हो सकता है। Vijay Shekhar Sharma को poster boy of India fintech boom बोला जाता है। उनका एक सपना था कि अलीपे के तरह वो भी एक ऐसा मोबाइल मार्केट प्लेस बनाए जहां पेमेंट बिजनेस तो चले ही चले, लेकिन उसके साथ साथ गुड्स एंड सर्विसेज वो बेच पाए, मैंने आईफोन से लेकर माचिस की डिबिया से लेकर कुछ भी बेच पाए। इसीलिए Paytm मॉल भी बना था। Paytm मॉल अनफॉर्चुनेटली तो पहले ही कोलैप्स कर गया था, वो लॉन्ग टाइम अगो हुई उसका हैप्पी बर्थडे हो गया था। अब Paytm बैंक्स भी गया। अब आपके पास कोर पेमेंट्स बिजनेस जो आपका Paytm है वो बाकी रह गया है। तो रिएक्शन क्या रहा Vijay Shekhar Sharma VSS का? जैसा कि आजकल हर दूसरे बिजनेसमैन का होता है, जब RBI की ये फटकार आई, जब ये पब्लिकली ये बात सामने आई, तो सबसे पहले तो यही कहा गया कि भैया देखिए, हम तो देश के लिए काम कर रहे हैं, देश को आगे रखो, हम देश के पीछे, हम झंडे के पीछे छिप जाएंगे। ट्वीट में क्या कहते हैं? I am with every Paytm team member. Salute to you for your uh, relentless support. For every challenge, there is a solution, and we are sincerely committed to serve our nation.
in full compliance. यार नेशन सर्विस तो बाद में करोगे, पहले RBI के जो नॉर्म्स थे उसी को सर्विस कर लेते तो ये झंडे के पीछे और भारत मां के पीछे छुपने की जरूरत नहीं पड़ती। पहले तो Paytm काफी कॉन्फिडेंट था कि उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, हम अपने financial services, loan distribution, insurance distribution, equity broking, ये सारे कंटिन्यू करेंगे, इसमें कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। और हमारे जो offline merchant payment network offerings हैं like Paytm, Paytm QR, Paytm sound box, Paytm card machine, ये सब बिल्कुल ठीक ठाक चलेंगे। हाँ, कुछ 300-500 करोड़ का हमारा घाटा होगा, लेकिन we will, ये एक स्पीड बंप है, Vijay Shekhar Sharma ने कहा। उन्होंने अपने एम्प्लॉय से बात करते यह भी कहा कि भैया देखिए, हम कंप्लायंस करने की कोशिश कर रहे हैं, हम RBI के साथ काम कर रहे हैं, हम दूसरे बैंकिंग पार्टनर्स ढूंढ रहे हैं। एक कॉन्फिडेंट और रीअश्योरिंग टोन लेने की कोशिश तो की, कहा कि कोई एम्प्लॉय को सैक नहीं किया जाएगा, विच इज गुड. लेकिन अब धीरे धीरे वो जो कॉन्फिडेंस है जो पहले दो तीन दिन में दिख रहा था, वो कॉन्फिडेंस अब थोड़ा सा स्लिप कर रहा है। क्यों? क्योंकि confederation of Indian all India traders, जिसे सीएटीआई कहा जाता है, उसने एक एडवाइजरी इशू कर दी है संडे को कि भैया देखो, आपका जो धंधा है, ब्रिक एंड मोर्टार धंधा है, आप Paytm से किसी और एप्लीकेशन में स्विच कर लो, नहीं तो आपका घाटा हो सकता है। और अगर आप one nine, one, one ninety seven माने कम्युनिकेशंस लिमिटेड या पेरेंट कंपनी ऑफ Paytm की अगर आप बात करें तो उनके जो शेयर्स हैं वो हर दिन लोअर सर्किट हिट कर रहे हैं, 20%, 20%, 10%, 43% ओवरऑल डाउन हो चुके हैं, लाइफ टाइम लोज के आसपास आ चुकी है ये शेयर। तो स्टॉक मार्केट को भी एडजस्ट करना पड़ा, बोला कि नहीं इस बार 20% नहीं, मंडे के दिन 10% डाउन पर ही हम उसको सर्किट ब्रेकर लगा देते हैं। अब इसमें आती है इंटरेस्टिंग चीज कि Jio Financial Services के शेयर्स जो हैं 15% मंडे को स्पाइक मारे। क्यों? क्योंकि मार्केट में यह अफवाह है कि एचडीएफसी बैंक और Jio Financial Services लिमिटेड साथ में मिलकर Paytm वॉलेट बिजनेस को अक्वायर कर सकते हैं। अब इसमें बहुत सारे लोग सवाल उठा रहे हैं कि भैया ये डील का टाइमिंग तो बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जैसे ही Paytm नीचे गया वैसे ही उसे खरीदने के लिए कोई वहां बैठा हुआ है। इसमें इसमें डिबेट है कि क्या Paytm अभी अपना वॉलेट बिजनेस बेच भी सकती है, नहीं बेच सकती है। RBI का क्लैम्प डाउन है, पहले क्लैम्प डाउन हटेगा तभी बिजनेस बिक सकता है या नहीं बिक सकता है। तो इस सब में थोड़ा सा अभी टाइम लगेगा ये सारी चीजें सुलझने में। उधर बैंक्स भी वेट कर रही हैं कि भैया RBI परमिशन दे या ना दे कि हम Paytm के साथ पार्टनर कर सकते हैं to take over as their merchant accounts, क्योंकि इससे अगर कोई बैंक टेक ओवर करे तो बेनिफिट तो मिलेगा, लेकिन यह भी याद रखिए कि केवाईसी अगर नहीं किया गया है तो कोई भी बैंक जो इसको टेक ओवर करती है उसके लिए लाखों अकाउंट्स को फिर से री केवाईसी करना पड़ेगा, तो इसमें कॉस्ट एनालिसिस उनको भी करना पड़ेगा। अब मैं इसमें यह सब क्यों कह रहा हूं, इसमें आप और मेरी गलती भी है। एक साल के अंदर ही अंदर हमें यह शायद तीसरा एपिसोड है जो मुझे याद है, शायद और भी हो सकता है, अश्नीर ग्रोवर, बाईजू रविंद्रन और अब Vijay Shekhar Sharma, इनके ऊपर एपिसोड बनाना पड़ रहा है। ऊंची ऊंची महान महान हस्तियां जिन्हें लोग पूछते थे, आज जमीन पर ध्वस्त होकर गिरे पड़े हुए हैं। कितने फंड मैनेजर्स हैं, कितने लोग हैं जिन्होंने Paytm के आईपीओ में इन्वेस्ट किया था, फंसे पड़े हुए हैं इतनी बुरी तरीके से लॉस लेकर, क्योंकि जब ये शेयर आया भी था मार्केट में आईपीओ में तो लोगों ने सवाल उठाए थे कि इतना ज्यादा शेयर प्राइस कैसे है, ये आप 2000 रुपीस जो आप मांग रहे हो शेयर के, इसको आप जस्टिफाई कैसे कर सकते हो। लेकिन उस समय तो कोई सवाल पूछे तो उसे गाली पड़ जाए, कोई सवाल पूछे तो वो तो एंटी एस्टैब्लिशमेंट है, कोई सवाल पूछे तो वो तो एंटी इंडिया ग्रोथ स्टोरी है। मैं नीचे एक लिंक दे दे रहा हूं कि CNBC में किस तरीके से Vijay Shekhar Sharma ने एंकर से बात की थी, जब एंकर ने बस यह सवाल पूछ लिया था कि भाई आपकी पाथ टू profitability क्या है, आपका जो वैल्यूएशन है इतना हाई क्यों है, और कितनी बदतमीजी से Vijay Shekhar Sharma ने उस एंकर से बात की थी। आप ये समझ सकते हैं कि लोग कितने एरोगेंट हो सकते हैं, और हम उन्हें इतना रिस्पेक्ट जब देते हैं तो वो उनकी एरोगेंस और भी बढ़ जाती है। और Paytm हो या बाईजूस हो, स्टोरी एक ही है अल्टीमेटली, ये जो उनके कोलैप्स के पीछे कि भैया सबको चाहिए क्विक अननेचुरल ग्रोथ, बस हमें तीर ताड़, बस, बस हमें ग्रो करना है, किसी भी कॉस्ट पे हमें ग्रो करना है। और डायरेक्टर्स तो भैया तुम चुपचाप बैठ जाओ, हमें मालूम है हमें कैसा करना है, हमें मालूम है कि पॉलिटिकल तार कहां से कहां जुड़े हुए हैं, तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है, तुम अपना नाम यहां लगाओ, तुम अपने हस्ताक्षर दो, हम अपने आप ही ग्रो करके रहेंगे। इसी को कहते हैं गॉड सिंड्रोम। क्योंकि होता यह है कि सक्सेस मिल जाता है अर्ली और उसके बाद लोग उनको ऐसे में भी भगवान मान लेते हैं, तो उसके बाद वो उनको लगता है कि भैया देखो ये सब लॉ शॉ तो छोटे मोटे लोगों के लिए है, we are above the law. इसीलिए बाईजूस साल ब साल अपना अकाउंटिंग ही डिक्लेयर ना करे, टैक्स रिटर्न ही ना फाइल करे और बोले कि नहीं नहीं सब कुछ ठीक चल रहा है उसके अंदर। अगर आप बाईजूस की बात करें तो एडटेक में वो ही किंग था, अगर आप फिनटेक की बात करें तो उसमें Paytm किंग था। आज देख लीजिए बाईजूस और Paytm की क्या हालत है। बाईजूस के ऊपर पूरा का पूरा एपिसोड भी बना के रखा है, उसको भी देख लीजिएगा। कहीं ना कहीं ये हमारे देश को ही डैमेज कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हमारे इकोनॉमी को ही डैमेज कर रहे हैं, लेकिन हम इतने हाइप में चले जाते हैं। जैसे Samir Arora ने बहुत सही चीज बोला था, अगेन उनको भी बहुत गालियां पड़ी होंगी जब उन्होंने कहा था कि ये फिनटेक शिनटेक एक बबल है, क्योंकि अल्टीमेटली आप कर क्या रहे हो, एक क्यूआर कोड ही तो दिखा रहे हो, क्यूआर कोड दिखाकर आप जो पेमेंट सिस्टम है उसको थोड़ा और कंफर्टेबल कर रहे हो, लेकिन इसका पाथ टू profitability क्या है कि आप उसी मर्चेंट को लोन दे रहे हो। अरे यार ये नॉन बैंकिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन तो ऐसे में भी बहुत दिनों से चले आए हैं, तो कौन सा नया चीज हो गया है? कन्वीनियंस है, ठीक है, लेकिन इसको ऐसा रेवोल्यूशनरी स्टेप बता देना जिससे इकोनॉमी की कायाकल्प हो जाएगी। सुन लीजिएगा, वो लिंक भी नीचे दिया हुआ है। प्रॉब्लम यह है कि हम एक्सपर्ट्स की तो सुनते नहीं है ना, हम तो सिर्फ हाइप मानना चाहते हैं। सात साल हो गए डिमोनेटाइजेशन के बाद, आज cash in circulation in the economy double हो गई है जब तब थी डिमोनेटाइजेशन के समय 33 लाख करोड़। तो फिर अब किस चीज से आप कह रहे हो कि आपका पेमेंट से, आपका UPI से देश की कायाकल्प हो जाएगी? कभी अपने आप से आपने सवाल पूछा है कि हाँ ठीक है, जैसे क्रेडिट कार्ड एक सिस्टम होता है, जैसे कैश एक सिस्टम होता है, वैसे एक UPI सिस्टम है, उसे देश की कायाकल्प कैसे हो सकती है? लेकिन नहीं, हम तो हाइप पे सोए हो जाएंगे। इसीलिए The Deshbhakt पे कहते हैं हाइप पर इतना मत जाओ, है? अपना पैसा ही खोकर बैठोगे। ये फॉल्स गॉड्स को वर्शिप मत करो, दिल ही टूटेगा। और ये जो गेट रिच क्विक गाइस होते हैं, ये देश को ही खराब नाम दे रहे हैं, देश को ही बदनाम कर रहे हैं, हमारे पूरे स्टार्टअप इंडस्ट्री को बदनाम कर रहे हैं। और जो लोग सवाल पूछें, चाहे उस समय आप अग्री करो ना करो, लेकिन एक बार समझो तो सवाल पूछा क्यों जा रहा है। और जब इतने चीजें कह ही रहे हैं तो वो वाला 50% भी मत बनना। वही लोग जो देशभक्त देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब बटन नहीं दबाते।